Hello friends, welcome back to another new video. And दोस्तों अगर आपने redmi का Redmi Note 12 Pro device purchase किया है या फिर दोस्तों अगर आप Redmi Note 12 Pro device purchase करना चाहते हैं, सो आज का ये जो वीडियो है ना काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाला है, क्योंकि दोस्तों आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं Redmi Note 12 Pro device का कैमरा जूमिंग टेस्ट, जिसमें आपको 50 मेगापिक्सल का सोनी OIS camera मिल जाता है। एंड आप में से काफ़ी सारे लोग यार जानना चाहते हैं इस Redmi Note 12 Pro का जो कैमरा जूमिंग पावर कितना है, कितना दूरी से देखेंगे ऑब्जेक्ट को टारगेट कर सकता है, सारी जानकारी आज के इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। सो फ्रेंड्स वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाला है, तो जल्दी इस वीडियो को एक लाइक कीजिए एंड अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड बिना किसी देरी के आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों redmi ने काफ़ी धमाकेदार स्मार्टफोन लॉन्च किया है जिसका नाम है Redmi Note 12 Pro device। And दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे इस Redmi Note 12 Pro device के कैमरा स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो इस फोन में आपको 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप मिल जाता है। सोनी IMX766 का आपको प्राइमरी कैमरा मिल जाता है जिसमें आपको OIS का सपोर्ट मिल जाता है। बाकी दोस्तों 8 मेगापिक्सल का ultra wide angle and 2 megapixel का मैक्रो लेंस मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों सेल्फी कैमरा जो कि यार 16 मेगापिक्सल का मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों कैमरा को ओपन कर लेते हैं एंड टेस्टिंग भी यहाँ पे स्टार्ट कर लेते हैं। एंड वैसे भी दोस्तों अगर आपको इसके कैमरा टेस्टिंग सैंपल देखना है तो कमेंट बॉक्स में देख सकते हैं, मैंने गूगल ड्राइव का लिंक रखा है। सो वन बाय वन सारे सारे कैमरा सैंपल्स चेकआउट करके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों सामने जो मैंने ऑब्जेक्ट को टारगेट किया है जो कि एक टेम्पल है, जैसे कि फ्रेम पे आप देख सकते हैं। एंड डिस्टेंस के बारे में बात करेंगे तो 500 मीटर्स की दूरी पे जो टेम्पल है। तो चलिए सबसे पहले फोटो मोड से अल्ट्रा वाइड एंगल को टेस्ट करेंगे एंड अल्ट्रा वाइड एंगल में देखेंगे और काफ़ी ज़्यादा एरिया यहाँ पे कवर हो जाता है, जैसे कि पूरा का पूरा रोड यहाँ पे दिख जाता है, पूरा मकान भी यहाँ पे दिख जाता है। इसके बाद दोस्तों हम देखेंगे यहाँ पे वन एक्स मतलब कि जो हमारा रेगुलर मोड है, रेगुलर मोड से एक फोटो कैप्चर करके रखेंगे। एंड इसके बाद टू एक्स को भी ऑन करेंगे, सो टू एक्स मोड में भी एक फोटो कैप्चर करेंगे। वैसे दोस्तों सारे सारे कैमरा सैंपल्स मैं आपको आगे दिखाने वाला हूँ, जैसे कि ओरिजिनल फोटो मैं आपको आगे दिखाने वाला हूँ, कैसे दिखते हैं आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना। इसके बाद दोस्तों अगला स्टेप है जो कि है four X zoom test. And four X में देखेंगे टेम्पल अब यहाँ पे थोड़ा बहुत शो होने लगा है। वैसे दोस्तों मैक्सिमम आपको टेन एक्स जूमिंग का फीचर मिल जाता है, लेकिन हमको वन बाय वन चेक करना है। एंड इसके बाद दोस्तों अगला स्टेप है जो कि है सिक्स एक्स जूम। तो सिक्स एक्स जूम में भी एक फोटो कैप्चर करके रखेंगे एंड आप देखेंगे टेम्पल साफ साफ यहाँ पे शो होने लगा है। इसके बाद दोस्तों अगला जूम है जो कि है एट एक्स एंड एट एक्स में देखेंगे टेम्पल तो यहाँ पे शो होने लगा है, लेकिन यार थोड़ा बहुत नॉइज भी ऐड हो चुका है। एंड इसके बाद दोस्तों मैक्सिमम देखेंगे टेन एक्स मोड में आपको कैसा टेम्पल दिखता है। वैसे दोस्तों टेन एक्स में आपको पूरा का पूरा माहौल दिख जाता है, जैसे कि टेम्पल दिख जाता है, उसके ऊपर उसका जो झंडा है वो भी दिख जाता है, उसके आगे जो ट्रीज है पेड़ है वो भी आपको दिख जाता है। लेकिन दोस्तों नॉइस काफी ज्यादा ऐड हो चुका है। सो ओरिजिनल फोटो देख सकते हैं यार, इतना दूर से मैंने टेम्पल को टारगेट किया है वन एक्स से लेकर टेन एक्स तक। सो चलिए दोस्तों इसके बाद मैं आपको ओरिजिनल फोटो दिखाने वाला हूँ, जैसे कि अल्ट्रा वाइड एंगल से लेकर टेन एक्स तक। एंड आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि कौन से फोटो में आपको यहाँ पे क्लियर फोटो शो हो जाता है। सो ये है अल्ट्रा वाइड एंगल का फुटेज।
इसके बाद ये है नॉर्मल फोटो मतलब कि वन एक्स जूम। इसके बाद सेकंड देख सकते हैं टू एक्स जूम। इसके बाद देख सकते हैं अगला है फोर एक्स जूम एंड ये देख सकते हैं सिक्स एक्स जूम है। इसके बाद एट एक्स जूमिंग टेस्ट जिसमें थोड़ा सा नॉइस ऐड हो चुका है एंड फाइनल देखेंगे टेन एक्स जूम जिसमें यार क्लैरिटी काफ़ी कम आ चुकी है। सो, आप मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना कि कौन सा जूमिंग टेस्ट का जो फोटो सबसे ज़्यादा बेटर लगा है। चलिए दोस्तों इसके बाद हम यहाँ पे वीडियो को भी टेस्ट करेंगे एंड वीडियो में देखेंगे आपको 4K में थर्टी एफ का सपोर्ट मिल जाता है, लेकिन फुल एच डी प्लस में आपको सिक्सटी एफ का सपोर्ट मिल जाता है। एंड वीडियो में देखेंगे आपको अल्ट्रा वाइड एंगल का भी सपोर्ट मिल जाता है एंड अल्ट्रा वाइड एंगल को ऑन करने के बाद काफ़ी ज़्यादा एरिया यहाँ पे कवर हो जाता है। आप देखेंगे पूरा का पूरा यहाँ पे फ्रंट का माहौल दिखता है एज वेल एज साइड का माहौल है वो भी यार दिख जाता है। इसके बाद दोस्तों ट्राई करेंगे हम यहाँ पे वन एक्स मतलब जो नॉर्मल वन एक्स है वो हम यहाँ पे ट्राई करेंगे। सो नॉर्मल वन एक्स में देखेंगे आपको जो पिक्सल क्लैरिटी वो यार बेटर मिल जाती है। सो नॉर्मल वन एक्स मोड में देखेंगे आप बेटर वीडियोग्राफी को शूट कर सकते हैं। एंड इसके बाद दोस्तों टू एक्स जूम में देखेंगे तो टू एक्स जूम में देखेंगे थोड़े बहुत यहाँ पे जो पिक्सल है वो यहाँ पे फट जाते हैं। एंड दोस्तों अगर आपको स्टेबल वीडियोग्राफी रिकॉर्डिंग करना है तो स्टेबल वीडियोग्राफी भी रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। एंड इसके बाद दोस्तों मैक्सिमम जूमिंग के बारे में बात करेंगे तो वीडियोग्राफी में आपको मैक्सिमम सिक्स एक्स यहाँ पे जूमिंग का फीचर मिल जाता है। लेकिन दोस्तों सिक्स एक्स इनेबल करने के बाद आप देख सकते हैं जो पिक्सल क्लैरिटी यार टोटली यहाँ पे वर्स्ट हो चुकी है। मतलब कि आपको जो ओ एस का फीचर मिल जाता है ना वो सिर्फ यहाँ पे फोटोग्राफी के लिए मिल जाता है, वीडियोग्राफी के लिए आपको यहाँ पे ओ एस काम नहीं करता है। सो आप यहाँ पे वीडियो में चेकआउट करके देख सकते हैं जैसे कि मैंने सिक्स एक्स इनेबल किया है एंड सिक्स एक्स इनेबल करने के बाद पिक्सल काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे फट जाते हैं। सो वैसे भी जो फ़ोन है ना वीडियोग्राफी के लिए ज़्यादा बेटर नहीं है, लेकिन हाँ अगर आपको फोटोग्राफी के लिए चाहिए तो फोटोग्राफी के लिए बेटर फ़ोन रह सकता है, क्योंकि फोटोग्राफी में इसका जो ओ एस है ना काफ़ी ज़्यादा बेस्ट रिजल्ट आपको प्रोवाइड करता है। एंड इसके बाद दोस्तों साइड का भी माहौल चेक करके देख सकते हैं, जैसे कि सिक्स एक्स जूमिंग करने के बाद वीडियो में देखेंगे जो छोटी मोटी झोपड़ी है वो भी यार दिख जाती है। उसके बाद छोटे मोटे घर से वो भी यार नज़र आ जाते हैं। उसके बाद जो दूर दूर के जो पेड़ है वो भी यार दिख जाते हैं। वैसे दोस्तों वीडियोग्राफी में देखेंगे आपको जो दूर के ऑब्जेक्ट्स है वो तो यार दिख जाते हैं, लेकिन पिक्सल वाइज आपको क्लैरिटी काफ़ी कम मिल जाती है। जैसे आप देख सकते हैं इतना दूरी का जो यहाँ पे जो झोपड़ी था वो आपको देखने को मिल जाता है सिक्स जूमिंग में। चलिए दोस्तों इसके बाद हम यहाँ पे 50 मेगापिक्सल मोड को भी ऑन करके देखेंगे एंड 50 मेगापिक्सल में देखेंगे आपको वन एक्स एंड टू एक्स यहाँ पे बस मैक्सिमम जूमिंग फीचर मिल जाते हैं। सो फोटो भी कैप्चर करेंगे एंड फोटो कैप्चर करने के बाद देखेंगे आपको 50 मेगापिक्सल को ऑन करने के बाद जो दूर का ऑब्जेक्ट है वो यहाँ पे कितना क्लियर नजर आता है। सो, यहाँ पे जो नॉर्मल 50 मेगापिक्सल का मोड है तो 50 मेगापिक्सल से वन एक्स एंड टू एक्स से फोटो कैप्चर करेंगे एंड इसके बाद हम जाएंगे प्रो मोड में एंड प्रो मोड में जाने के बाद यहाँ पे 50 मेगापिक्सल को ऑन करेंगे। इसके बाद यहाँ पे वन एक्स एंड टू एक्स जो मैक्सिमम जूमिंग है उसमें दो फोटो कैप्चर करेंगे।
एंड फोटो कैप्चर करने के बाद आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कौन सा फोटो आपको सबसे बेटर लगा है पिक्सल वाइज 50 मेगापिक्सल मोड का। सो ये है वन एक्स जूम जो कि यार नॉर्मल 50 मेगापिक्सल का रिजल्ट है। इसके बाद टू एक्स जूम देख सकते हैं जो कि यार नॉर्मल फोटो है जो कि 50 मेगापिक्सल का रिजल्ट है। इसके बाद दोस्तों प्रो मोड में देखेंगे 50 मेगापिक्सल का वन एक्स एंड प्रो मोड से देखेंगे 50 मेगापिक्सल का two X zoom effect. So overall दोस्तों जो 50 मेगापिक्सल का मोड है वो भी यार काफ़ी बेटर फोटो कैप्चर करता है, काफ़ी बेटर आपको पिक्सल क्लैरिटी मिल जाती है वन एक्स हो या फिर टू एक्स जूम हो। क्योंकि दोस्तों इसमें आपको मिल जाता है ओ I S का कैमरा जो कि Sony I M X seven double six का लेटेस्ट सेंसर है। सो फ्रेंड्स कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि आपको इस फोन का कैमरा जूमिंग पावर कैसा लगा है। सो फ्रेंड्स I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आ चुका होगा। सो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ एंड फिर मिलेंगे कुछ ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care.